Hello, welcome to AD smart classes. आप सभी का अपने इस प्यारे से परिवार में स्वागत है। चलिए, कैसा है आपका जर्नी का माहौल? हाँ? Trigonometry पढ़ रहे थे और बहुत ही अच्छे तरीके से अच्छे लेवल पे पढ़ रहे हैं। तो कितना पढ़ चुके हैं? Trigonometry स्टार्ट हुई थी सीट नंबर सेकंड आपकी, है ना? और सीट सेकंड में बात कहाँ से स्टार्ट हुई थी? अपनी इस चार्ट से, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सीट नंबर सेकंड आपकी इस चार्ट से रिलेटेड सारे क्वेश्चन है, इसीलिए आपको ये याद करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वाली सीट में कितने नंबर तक क्वेश्चन कर चुके हैं हम, थोड़ा एक बार देख लेते हैं। हाँ, ये देखिए कौन सा नंबर, तेरह नंबर हो गया था क्वेश्चन। तेरह नंबर बहुत ही अच्छे तरीके से हमने सॉल्व किया था। आज पहुँचे हम फोर्टीन नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन, और चौदह नंबर क्वेश्चन आपका बहुत ही बिंदास क्वेश्चन है। देखिए कैसे सॉल्व कर पाएंगे इसको। SSC CGL में पूछा गया है। हाँ, ssccgl में। तो पहले क्या, पहले वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें, अपने मित्रों तक जरूर ऐड करें वीडियो को। और ये आपको पीपीटी पीएनजी फॉर्म में पता है आपको अपने इस टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और टेलीग्राम का लिंक आपको कहाँ से मिलेगा, बहुत ही अच्छे तरीके से आप जानते हैं। अपने इस चैनल पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ से आपका टेलीग्राम का लिंक आपको शो करेगा, उसको आपको टच करना है। इसके बाद आप वहाँ से ज्वाइन हो जाइए। जो भी इम्पोर्टेंट आपकी जानकारी मिल पाएगी वहाँ से बहुत अच्छे तरीके से मिल पाएगी। इसके बाद आपका जो पीपीटी, हाँ, और भी इम्पोर्टेंट पीडीएफ के फॉर्म में आपको रिलेवेंट आए हुए बैक ईयर के क्वेश्चन और भी आपको एक्स्ट्रा आपको मिल जाएंगे। बहुत ही अच्छा आपको वहाँ पे कंटेंट मिलेगा। तो टेलीग्राम को ज़रूर आप ऐड कीजिए, उसके साथ साथ आप भी उसमें ऐड होइए। हाँ, चौदह नंबर देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। चलते हैं इसको आगे लेके। दिया गया है आपको cos A minus B is equal to root three by two and sec A is equal to two. ये आपको रेंज दी गई है। एंगल ए जो है आपका जीरो डिग्री से बड़ा है पर एंगल नाइन्टी से छोटा है, मतलब एक्यूट एंगल की कंडीशन है। किसकी? एक्यूट एंगल की, न्यून कोण की। समझ पा रहे हैं? इसके बाद और भी है ना, जो आपका एंगल बी है वो एंगल जीरो से बड़ा है पर नाइन्टी से छोटा है, मतलब क्या दोनों एंगल की वैल्यू एक्यूट एंगल से रिलेटेड कराएगी इसकी रेंज को, है ना। आपको इस पर ध्यान नहीं देना है रेंज पे अभी। Then what is the measure of B, angle B की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। बताइए किस प्रकार से आप इसको सॉल्व करेंगे, किस नज़रिए से देखेंगे आप। हाँ, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही लाजवाब। इसको करते हैं भाई अब सॉल्व स्मार्ट ट्रिक के साथ। गिवन है आपको, गिवन है आपको कॉस।
Cos A minus B is equal to root three by two, right. और बहुत ही अच्छे तरीके से ऐसी कंडीशन से आप फैमिलियर हो गए होंगे। प्रीवियस ईयर क्लास में बहुत ही ढंग से काफ़ी सारे क्वेश्चन आपने किए हैं इस बेस में, तो आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मैंने क्या कहा था, जब ऐसे इस फॉर्मेट में आपके क्वेश्चन बने है ना, तो इसको आप एज्यूम कीजिए कि भाई ये आपका क्या है, पूरा थीटा, हाँ पूरा थीटा। तो cos theta is equal to root three by two, और कॉस थीटा की किस एंगल पे root three by two value होती है, कॉस थीटा के किस एंगल पे, कॉस थीटा के किस एंगल पे वैल्यू, इसकी एंगल की value root three by two होती है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपने अगर वैल्यू याद की है तो आप बोलेंगे ये होता है सर कॉस थीटा के 30 डिग्री पे, हाँ एंगल की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू। इसको ऐसे लिखिए आप ना, कॉस कॉस थर्टी डिग्री पे इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, root three by two as intended. बहुत ही बेहतरीन। चलिए इसको करते हैं ना आगे सॉल्व। काइंड इंफॉर्मेशन, इसकी वैल्यू अब आपको पता चल गई, हाँ किस एंगल पे होता है, एंगल थीटा की वैल्यू जब 30 होगी तब इसकी एंगल की वैल्यू क्या होगी, root three by two as intended. चलो सॉल्व करते हैं इसको। तो देखिए आपको पता है कॉस बहुत ही बेसिक से बताया था, बार बार रिपीट नहीं करेंगे, डायरेक्ट अब लिख रहे हैं यहाँ पे। तो ये हो जाएगा आपका A, A minus B is equal to, इस, ये किस एंगल पे होता है, root आ root three by two thirty angle पे। इसके बाद आपको फाइंड करना है एंगल बी की वैल्यू, एंगल बी की वैल्यू आपको फाइंड करना है। और देखिए आपको यहाँ पे एक दिया गया है एंड सेक ए जो आपका दिया गया है, सेक ए जो आपको दिया गया यहाँ पे लिख लेते हैं, यहाँ पे यहीं पे लिख लेते हैं, सेक ए जो आपको दिया गया है इज इक्वल टू टू। तो बताइए सेक ये आपका जो है एंगल को ही मेजर कर रहा है, तो सेक के कौन से एंगल पे इसकी वैल्यू टू होती है, सेक के कौन से थीटा के मान पे इसकी एंगल की वैल्यू टू होती है, वो होती है सिक्सटी पे, है ना, सिक्सटी पे लिख देते हैं। सेक सिक्सटी पे इसके एंगल की वैल्यू क्या हो जाती है, टू। बहुत ही बेहतरीन। चलिए इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, टू। तो बस ए की वैल्यू आपको पता चल गई कितनी आ गई यहाँ से, ए की जो आपकी वैल्यू है कितनी आ गई, सिक्सटी। हाँ A is equal to sixty. As intended समझ पाया ना, बहुत ही बेहतरीन तरीके से। चलिए ए की वैल्यू आपकी आ गई यहाँ से सिक्सटीन, तो ए की जगह पे आप सिक्सटीन पुट कीजिए, sixteen minus B is equal to thirty degree. Minus B आपका एज इट इज़ रहेगा थर्टीन, ये प्लस की वैल्यू इधर आ जाएगी तो माइनस का सिक्सटीन, माइनस का बी इज इक्वल टू ये कितना हो जाएगा थर्टीन में से आप सिक्सटी जब लेस करेंगे तब आपकी माइनस की वैल्यू आएगी, क्योंकि माइनस की वैल्यू बड़ी है, ये आ जाएगा आपका थर्टी। और आप जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से है ना कि ये माइनस से माइनस आपका कट जाएगा, तो बी की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी इज इक्वल टू थर्टी, जो कि एक्यूरेट वैल्यू आपने प्राप्त कर ली। आपसे पूछा गया ए की वैल्यू, तो एक, ए की नहीं बी की वैल्यू पूछी गई ना, तो बी की वैल्यू आप कितनी आई है thirty degree, option number C degree. हाँ सी कितना थर्टी डिग्री। यहाँ पे अगर आपसे पूछ लेता, आप बताइए कि ए की वैल्यू क्या होगी, बी की वैल्यू तो आपने फाइंड करनी कितनी आ गई थर्टी डिग्री। हाँ अगर आपसे पूछता है एग्जामिनर कि ए की वैल्यू बताइए, तो वो आप यहाँ से ना बता पाते हैं, बता देते ना कितनी आ जाती है ए की वैल्यू, इसको यहाँ पे पुट कर दो तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटीन आ जाएगी ना। चलिए और कई कंडीशन इसमें बना के दे सकता है, फिर आपसे बोल सकता है ऐसी कंडीशन कि साइन ए प्लस बी की वैल्यू बताओ, हाँ कॉस ए माइनस बी की वैल्यू बताओ, तो इस टाइप से और फॉर्मेट वो बना के दे सकते हैं। तो आप अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो गए हैं ना। चलिए इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करना है, बहुत ही बेहतरीन। तो आंसर कौन सा, आंसर नंबर सी, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए आपको पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया, बहुत ही ढंग से इसको पहले तो पढ़ेंगे। लिखा है आपका साइन ब्रैकेट में है two A plus B by two, इसके बाद इज इक्वल टू, हाँ फिर इक्वल में, हो सकता है कैमरे के लेंस की वजह से आपको न दिख रहा हो, फिर से आप इसको हम लिख दे रहे हैं, क्या लिखा है, लिखा है आपका sine, sine two A plus B by two is equal to, equal है यहाँ पे, हाँ इक्वल, इक्वल में है आपका cos, cos two A minus B by two, इन दोनों के इक्वल में आपको दिया गया है root three by two, root three by two, समझ पा रहे हैं ना। इसके बाद आपको ये रेंज दी दी गई है, रेंज पे आपको माइंड देना ही नहीं है। क्या फाइंड क्या करना है आपको, साइन, साइन ब्रैकेट में थ्री, फिर इसके बाद छोटा ब्रैकेट, हाँ ए माइनस बी, इसकी वैल्यू आपको करनी है फाइंड। देखते हैं सबसे पहले तो आपको ए और बी की पर्टिकुलर अलग अलग वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो किस बेस में जाएं, हाँ किस ढंग से जाएं कि हम इसको बहुत ईजिली सॉल्व कर पाएँ। देखिए इसके कहने का मतलब ये हुआ sine A plus B by two is equal to cos two A minus B by two is equal to root three by two. इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ इसके इक्वल में ये है और इसके इक्वल में भी यही है। समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही अच्छे तरीके से।
तो देखिए दोनों को अलग अलग करके हम सॉल्व कर लेते हैं, हाँ ना, दोनों को अलग अलग फॉर्मेट पर। देखिए तो क्या हो जाएगा आपका ये sine sine two A plus B by two, इसके इक्वल में क्या है root three by two, correct. इसके बाद अलग अलग पार्टीशन में कर दो। इसके बाद आपका सेकंड क्या है आपका ये cos cos two A minus B by two equal में रूट थ्री बाई टू। और बहुत ही अच्छे तरीके से फैमिलियर हो चुके हैं, ऐसी इक्वेशन जहाँ भी बने तो आप देखेंगे किस थीटा के एंगल पे इसकी वैल्यू इतनी बनेगी, है ना। चलिए तो देखिए साइन, इसको पूरे को अज्यूम कीजिए कि ये आपका क्या बन रहा है थीटा, करेक्ट। इस पूरे के एज्यूम कीजिए कि आपको बन रहा है थीटा, तो साइन थीटा के किस एंगल पे रूट थ्री बाई टू होता है, तो किस पे होता है साइन सिक्सटी पे, हाँ किस पे होता है साइन सिक्सटी पे इसकी वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू, लिख भी दे रहे हैं। चलिए अब इस वाले फॉर्मेट देख लें, कॉस ये जो पूरा लिखा है आपको अज्यूम करना है कि ये थीटा लिखा है, हाँ कॉस थीटा के किस एंगल पे रूट थ्री बाई टू होता है थर्टी डिग्री पे, किसके कॉस थर्टी डिग्री पे इस एंगल की वैल्यू क्या हो जाती है रूट थ्री बाई टू। चलिए इतना तो आपने कर लिया, अब इसके बाद आगे क्या सॉल्व नहीं कर पाएंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व कर पाएंगे ना। चलिए तो देखिए ये आपका क्या हो गया पूरा, एक बार लिख लेते हैं, two A plus B by two is equal to, ये आपके किस एंगल की वैल्यू होती है, तो बोलेंगे साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है, हाँ सिक्सटी की वैल्यू। और आपको ही पता है ये आपका टू इधर चला जाएगा तो two A plus B is equal to, हाँ सिक्स का टू टाइम मल्टीप्लाई कराएंगे सिक्सटी का, हाँ तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री। ये आपकी हो गई equation, equation first, equation first. चलिए इसको करते हैं सॉल्व, इसको करिए सॉल्व। देखिए तो ये कॉस के किस एंगल पे इसकी वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो थर्टी एंगल पे, हाँ तो देखिए तो two A minus B by two is equal to यहाँ पे कितना आ जाएगा, किसकी वैल्यू होती है तो थर्टी की, है ना भाई, थर्टी की। ये आपका क्रॉस इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आ, आ जाएगा यहाँ से कितना two A minus B is equal to ये हो जाएगा आपका साठ डिग्री। ये आपकी मान लो इक्वेशन सेकंड, हाँ इक्वेशन सेकंड।
कंपेयर करते हैं इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकंड को, क्योंकि देखिए two A plus two A plus B is equal to एक सौ बीस डिग्री हाँ? Two A minus B is equal to एक सौ साठ डिग्री, क्योंकि ये दोनों इक्वल जो था, दोनों को पार्ट की वैल्यू क्या थी? रूट थ्री बाई टू तो इसको दोनों को कंपेयर करा सकते हैं ना, बहुत ही बेहतरीन तरीके से, है ना? चलिए तो नेक्स्ट स्लाइड पे इसको कंपेयर कराते हैं और पर्टिकुलर ए और बी की वैल्यू आप फाइंड कर पाएँगे। तो चलिए two A plus B is equal to एक सौ बीस डिग्री। हाँ फ़र्स्ट इक्वेशन क्या? इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकंड देखते हैं क्या करना पड़ेगा। पहले तो इक्वेशन लिखिए। इक्वेशन आपकी two A plus B is equal to एक सौ बीस डिग्री। सेकेंड इक्वेशन क्या है? Two A minus B is equal to साठ degree. Two A minus B is equal to sixty degree. तो यहाँ से आपने क्या किया? इक्वेशन फ़र्स्ट और इक्वेशन सेकंड को क्या किया यहाँ पे आपने? इक्वेशन फ़र्स्ट प्लस किया इक्वेशन सेकंड को। समझ पाए ना? चलिए, बहुत बढ़िया। अब इसको सॉल्व कीजिए आप। सॉल्व करना तो आता होगा ना इक्वेशन सॉल्व करना। जब आप ऐड करेंगे तो b plus और b minus की की वैल्यू खत्म हो जाएगी। इसके बाद बचेगा आपका क्या? टू ए टू ए हो जाएगा आपका four A. Four A is equal to left hand side left hand से कंपेयर कराते हैं, right hand side right hand का मटेरियल से कंपेयर कराते हैं। ये आपका कितना हो जाएगा? 180 डिग्री। एज इंटेड तो ए की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी यहाँ से? ए की वैल्यू भाई जाएगी 180, ये आपका मल्टीप्लाई में इधर आ जाएगा तो डिवाइड में। एक बार में काट दीजिए या तो फिर धीरे से एक बार पहले टू से काटेंगे कितना हो जाएगा आपका 90 और फिर से काटेंगे तो कितना हो जाएगा आपका 45 डिग्री। तो ए की वैल्यू आपकी कितनी आ गई? ए की वैल्यू बहुत ही प्यारे तरीके से आपने निकाली कितनी? 45 डिग्री। अब जब आपकी ए की वैल्यू फाइंड हो गई है तो ए की वैल्यू को इक्वेशन फ़र्स्ट या सेकंड में रख दो, दोनों में किसी किसी में भी आप पुट कर दो तो आपकी बी की वैल्यू फाइंड हो जाएगी ना, बहुत ही प्यारे तरीके से। चलिए तो आप क्या करेंगे यहाँ से, put in equation, put in equation first, मतलब कहने के हुआ ए की वैल्यू को इक्वेशन फ़र्स्ट में रखने पर, फ़र्स्ट आपकी कौन सी है? ये वाली, क्या है आपकी two A, two A plus B is equal to एक सौ बीस डिग्री। यहाँ से जब आप ए की वैल्यू इसमें पुट करेंगे, ए की जगह पे कितना लिखेंगे? पैंतालीस। हाँ देखो टू इंटू ए की जगह पे रखा आपने पैंतालीस plus B is equal to एक सौ बीस डिग्री। हाँ पैंतालीस को दो गुना हो जाएगा आपका नब्बे, और नब्बे इसमें से आप लेस करेंगे डायरेक्ट। हाँ एक सौ बीस में से जब आप नब्बे लेस करेंगे, डायरेक्ट भेज दिया, तो बी की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी? तीस डिग्री। हाँ बी की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? तीस डिग्री। और आपको फाइंड क्या करना है भाई? फाइंड आपको करना था, देखिए कितने अच्छे तरीके से लिखा हुआ दिख रहा है, sine three A minus sine three A minus B. हाँ चलिए फाइंड करना है मेरे भाई साइन हाँ थ्री ए माइनस बी की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। हाँ ये आपको करना है फाइंड। तो वैल्यू रखिए, आंसर आपका आ जाएगा, साइन आपका एज इट इज रह जाएगा। इसके बाद थ्री और ए की वैल्यू क्या है आपकी, ए की वैल्यू आपने निकाली ना पैंतालीस, माइनस बी की वैल्यू कितनी है थर्टी डिग्री। हाँ चलिए साइन थ्री आपका एज इट इज, एक भी आपकी स्टेप स्किप नहीं की है। मैं अगर चाहता तो आपको इतना कुछ करना ही नहीं पड़ता, मैं डायरेक्ट कर देता, पर आपको समझ में ना आता तो फिर दिक्कत हो जाती ना। चलिए इसीलिए तो 45 में 30 अब जब आप लेस करेंगे कितना हो जाएगा आपका 15। हाँ 15, ये कितना हो जाएगा आपका 45, साइन पंद्रह तीन पैंतालीस, और साइन 45 की वैल्यू क्या होती है आपकी, क्योंकि साइन 45 की वैल्यू आप बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं कितनी होती है, वन बाई रूट टू। ये आपका हो जाएगा करेक्ट मेरे भाई आंसर। साइन पैंतालीस की वैल्यू क्या आती है वन बाई रूट टू। चलिए हाँ तो आंसर कौन सा हो जाएगा one by root two, option number B, जो कि आपको बहुत ही प्यारे तरीके से चमकता हुआ दिख रहा है। हाँ बिफोर बेबी। हाँ चलिए वो आपका हो जाएगा करेक्ट। SSC CGL का क्वेश्चन था, बहुत ही बिंदास तरीके से आपने इसको किया है सॉल्व। मिलते हैं आपको पूरे हंड्रेड और हंड्रेड। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पंद्रह नंबर आपने किया है सॉल्व। इसके बाद सोलह नंबर देखिए क्वेश्चन एनटीपीसी में पूछा गया है, देखते हैं कैसे। अपने आप में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। पढ़िए क्या लिखा है। लिखा है आपके क्वेश्चन में, इफ ट्रायंगल एबीसी हाँ is a right angle triangle, और देखिए राइट एंगल ट्रायंगल भी है और आइसोस्केलेस भी है। हाँ राइट एंगल ट्रायंगल तो है पर आइसोस्केलेस भी है triangle. Right angle triangle at B, हाँ then find the value of sine A minus C plus sine A plus C minus two sine B upon cot A plus cot B plus cot C. किस नजरिए से आप इसको सॉल्व कर पाएंगे? सबसे पहले तो बता बनाते हैं क्या मेरे भाई, राइट एंगल ट्रायंगल। चलो बनाते हैं राइट एंगल ट्रायंगल, बनाइए राइट एंगल ट्रायंगल, बना लिया। चलिए अब इसमें कंडीशन आपको क्या दी गई है कि भाई चलिए फिर से पढ़ते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। If triangle A B C, हाँ, if triangle A B C is a right angle isosceles, right angle भी है, समकोण भी है और आइसोस्केलेस भी है। आपको पता है on the basis of side, side के आधार पे आपके ट्रायंगल तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? स्केलन, आइसोस्केलन जो कि आपको दिया गया है, और एक होता है इक्विलेटरल। हाँ, on the basis of side के आधार पे आपके तीन एंगल का निर्माण होता है। कौन कौन से? स्केलन, आइसोस्केलन और इक्विलेटरल। एज अ सेम आपका एंगल के आधार, कोणों के आधार पे भी आपके तीन प्रकार के ट्रायंगल बनते हैं। कौन कौन से? एक्यूट एंगल ट्रायंगल, हाँ, एक्यूट एंगल, राइट एंगल और ऑब्ट्यूज एंगल। न्यून कोण, अधिक कोण, समकोण। वो एंगल की बात हो गई। ज्योमेट्री में बहुत अच्छे तरीके से आपको पढ़ाने वाले ट्रायंगल कंसेप्ट में आपको सारा कुछ क्लियर करा जाएगा, ठीक है। पढ़ना आपको ज्योमेट्री का पार्ट है ये, ठीक है, ये आपका ज्योमेट्री का। आइसोस्केलेस मतलब क्या? समबाहु, समद्विबाहु और विषमबाहु, ऐसे होते हैं ना। चलिए ज्योमेट्री में आपको बिल्कुल विधिवत तरीके से बताया जाएगा, पर वहाँ यहाँ पे आपको छोटा सा अंश, छोटा सा पार्ट आपको दिया गया, वो चीज आपको समझनी है। एज इंटेड समझाते हैं ना हम, आप मेरे ऊपर छोड़िए, सॉल्व हम कराएँगे बहुत ईजी वे में। चलिए राइट एंगल ट्रायंगल भी है, जो कि आप जानते हैं राइट एंगल ट्रायंगल में एक कोण आपका बिल्कुल 90 का फिक्स होता है। कितने का? 90 डिग्री का, वो एकदम बिल्कुल फिक्स होता है। चलिए इसके बाद देखिए आइसोस्केलेस का मतलब होता है, आइसोस्केलेस का मतलब होता है ये कि ट्रायंगल की दो साइड हमेशा आपकी इक्वल होंगी। हाँ, एंगल की दो साइड आपकी हमेशा इक्वल होंगी। और इसका ऐसे मतलब देखो, ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, करेक्ट। मैंने कह दिया, पहले नेक्स्ट पार्ट में आपको समझा देते हैं आइसोस्केलेस का मतलब क्या होता है। चलिए ट्रायंगल की जानकारी आपको दे देते हैं, बहुत ही जरूरी हो जाता है आपको समझना। हाँ, राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें एक कोण आपका 90 का भाई बिल्कुल फिक्स होता है। कितने डिग्री का? 90 डिग्री का। एज इंटेड। इसके बाद मैंने इसका वर्टेक्स को, इनको क्या बोलते हैं? वर्टेक्स। और वर्टेक्स को आप हमेशा कैपिटल लेटर से डिनोट करेंगे, जिसमें राइट एंगल ट्रायंगल क्या है? बी। इसके बाद मैंने आपसे कह दिया कि एंगल ए की वैल्यू आपको मैंने दे दी कितनी? 45 डिग्री। और इसी के साथ साथ, इसी के साथ साथ मैंने कह दिया ए बी रेखा बी सी रेखा के इक्वल है, ए बी रेखा बी सी रेखा के इक्वल है। तो मुझे बताइए एंगल सी की वैल्यू क्या आएगी, कैसे फाइंड करेंगे? आपको बताना है कि एंगल सी की वैल्यू कितनी आएगी, कैसे रिलेट कर पाएँगे। देखिए बहुत ही प्यारा मेथड आपको बताने जा रहे हैं, मेथड नहीं, हालाँकि ये कंडीशन होती है। चलो आप जानते हैं ना कि त्रिभुज के जो तीनों कोण होते हैं इसका जो योग होता है सम 180 होना चाहिए, ना ही इससे कम ना ही इससे मेरे भाई ज्यादा।
ये 90 है, ये 45 है, तो 90 45 को ऐड करके 180 से में घटाएंगे तो एंगल सी की वैल्यू डेफिनेटली कितनी निकलेगी, 45 डिग्री। समझ पाए? चलिए, हालांकि वो 45 डिग्री ही निकलता है, क्योंकि देखिए मैंने कह दिया आपकी साइड ए बी साइड और बी सी साइड के इक्वल है। तो ये देखो किसी भी ट्रायंगल की ट्रायंगल बनाते हैं, तीन ट्रायंगल बनाइए पहले। ज्योमेट्री में आपको सारा कुछ पार्ट मिलेगा, आप घबराएं नहीं। हाँ, ये हालांकि सब ज्योमेट्री का पार्ट है, ज्योमेट्री में बिल्कुल आपको बिल्कुल विधिवत तरीके से बताएंगे। देखिए हाँ, ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, ये तीनों ये आपके क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल। ये आपकी साइडें हैं, नामाकरण कर दो ए बी और सी, ए बी और सी, ए बी और ये सी, करेक्ट। चलिए हम बताना आपको ये चाह रहे हैं कि देखिए ये राइट एंगल ट्रायंगल है, बहुत ही बेहतरीन। मैंने कह दिया इसकी आपकी जो साइड है सारी अनइक्वल हैं, हाँ सारी अनइक्वल हैं। जैसे कि मान लो आपका ये ए, ये बी और ये सी, मतलब कहने का क्या हुआ, A B not equal to A not equal to B not equal to C. हाँ, किसी के भी इक्वल में ये तीनों साइड नहीं है। ये साइड का रिलेशन लिखने का मेथड होता है। इसके बाद इस वाले ट्रायंगल पे आइए, मैंने कह दिया ए बी रेखा बी सी रेखा के इक्वल है। हाँ, इसकी वैल्यू दे दो ए बी और सी, ये आपकी अनइक्वल है। तो इसको लिखने का मेथड क्या हो गया, A B is equal to B, A is equal to B, sorry A is equal to B पर not equal to A B किसके, सी के। ये किसकी ट्रायंगल की, देखो जिस ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, नॉर्मल भी आप कोई भी ट्रायंगल बना लो, ठीक है। अगर आपकी साइड तीनों अनइक्वल हैं तो वो क्या कहलाएगा आपका, स्केलन ट्रायंगल। हाँ, विषमबाहु त्रिभुज, correct, on the basis of side के आधार पे विषमबाहु त्रिभुज हो गया ये। इसके बाद अगर आपकी किसी भी ट्रायंगल की दो साइड इक्वल हैं, तो अगर साइड इक्वल हैं तो ये क्या कहलाएगा आपका, आइसोस्केलेस ट्रायंगल, करेक्ट। इसके बाद अगर किसी भी ट्रायंगल की तीनों साइड इक्वल हैं, मतलब ए, ए और ए, ऐसे लिखेंगे ना, A is equal to A is equal to A, तो ये क्या कहला जाएगा आपका, इक्विलेटरल ट्रायंगल, सब हाँ समबाहु त्रिभुज, ये हो जाएगा आपका समद्विबाहु त्रिभुज। समझ पाए ना? और ये आपको बहुत अच्छे तरीके से मैंने बताया है, ज्योमेट्री जब पार्ट आपको स्टार्ट किया था पॉइंट लाइंस एंड एंगल, तब बेसिक आपको बताया था कि अगर आपकी साइड इक्वल है, अगर ट्रायंगल की कोई भी साइड इक्वल है आपस में, तो उसके सामने का कोण भी आपका इक्वल होता है, उसके सामने का कोण भी आपका इक्वल होता है। हालांकि Trigonometry में भी आपके एक से दो क्वेश्चन आए थे, इस आधार पे आपको बताया था। तो प्रीवियस ईयर क्लास देखेंगे, आपको किसी भी पॉइंट में दिक्कत होगी नहीं मेरे भाई। तो सीक्वेंस से पहले तो आपको सारी क्लास को देखते रहना है। इसका सिनेरियो का मतलब समझे, बहुत ही बेहतरीन। चलिए तो एंगल सी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी 45, एंगल सी की वैल्यू आ जाएगी आपकी 45।
अगर दो साइड, किसी भी एंगल की दो साइड इक्वल हैं, किसी भी एंगल की दो साइड इक्वल है तो उसके सामने का कोण भी आपका इक्वल होगा। समझ पाया ना? चलिए वही कंसेप्ट का यहाँ पे आपको यूज करना है। और आइसोस्केलेस ट्रायंगल का मतलब क्या हो गया? जिसकी दो साइड हमेशा आपकी इक्वल होनी चाहिए, और अगर भाई साइड इक्वल है तो उसके सामने का एंगल भी इक्वल होगा, कन्वर्स भी इसका ट्रूथ सही होता है। आइसोस्केलेस ट्रायंगल है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल की वैल्यू क्या है? बी। राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टेक्स की वैल्यू क्या दी गई? बी। तो करते हैं ना ए बी और ये सी एज इंटेड। इसके बाद, इसके बाद भाई क्या दिया गया है? फाइंड द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू आपको करनी है फाइंड। कैसे कर पाएंगे फाइंड? करते हैं ना, देखो राइट एंगल ट्रायंगल में हाँ एक कोण तो आपका 90 का फिक्स होता है, इसके बाद राइट एंगल ट्रायंगल भी है और गिवन भी क्या है, आइसोस्केलेस भी है। और आइसोस्केलेस कहने का मतलब ये होता है कोई भी दो साइड आपकी इक्वल होनी चाहिए। तो कौन सी दो साइड इक्वल है? ए बी और बी सी। अगर साइड इक्वल है, अगर साइड इक्वल है किसी भी एंगल की, दो साइड इक्वल है तो उसके सामने का कोण भी आपका इक्वल होगा। तो ये 90 है तो ऑब्वियसली सी बात है बाकी बचे हुए दोनों की वैल्यू क्या हो जाएगी, 45 और 45, क्योंकि 180 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए ट्रायंगल की वैल्यू, ये भी कंडीशन होती है। समझ पाए ना इस फॉर्मेट में? हाँ, इसके अलावा आपका कोई भी मेथड नहीं है इसको इजीली सॉल्व करने का, सिंगल एक मेथड है, बहुत ईजी सही हो जाएगा। करते हैं भाई आगे इसको सॉल्व। इतनी बात समझ पाए, कंडीशन आपको ये दी गई है, ये करना है आपको सॉल्व। इसको करिए आप सिलेक्ट, हाँ, और करिए छोटा थोड़ा सा इसको, बैकग्राउंड वाइट। चलिए इतनी बात समझ पाए, अब करते हैं ना इसको सॉल्व। दिख रहा है? बहुत ही बढ़िया। चलो अब मेरे भाई करते हैं इसको सॉल्व। कंडीशन आपकी ये दी गई है, फिर से आपको लिख दें, चलिए लिख दे रहे हैं। क्या है आपका साइन, हाँ यहीं पे लिख दें sine, sine A minus C plus sine A plus C, हाँ माइनस, माइनस आपका two sine B, correct, upon, upon है आपका कॉट ए plus cot B plus cot C, correct करते हैं ना साइन? हाँ अच्छे तरीके से सॉल्व करते हैं ना। चलिए साइन आपका एज इट इज रह जाएगा। हाँ साइन अब करते हैं इसको सॉल्व, साइन इसके बाद एंगल ए की वैल्यू आपकी कितनी है? पैंतालीस, तो लिखते हैं ना पैंतालीस माइनस एंगल सी की वैल्यू कितनी है आपकी? पैंतालीस। समझ पा रहे हैं? इस मेथड से करेंगे इसको सॉल्व। यहाँ से जगह कम पड़ रही, चलिए साइन एंगल ए की वैल्यू कितनी है आपकी? पैंतालीस माइनस एंगल सी की वैल्यू कितनी है? जिस एंगल का जिक्र किया गया पहुंचेंगे तो भाई उसी एंगल की वैल्यू के पास ना। एंगल सी की वैल्यू क्या है? पैंतालीस प्लस है प्लस साइन। इसके बाद एंगल ए और सी की वैल्यू को आपको ऐड करना है। एंगल ए की वैल्यू है आपकी पैंतालीस और सी की वैल्यू है आपकी पैंतालीस। पैंतालीस पैंतालीस को आप करना है इस फॉर्मेट में इसको ऐड। इसके बाद आगे का है minus, minus two sine, sine B की वैल्यू क्या है? साइन बी, बी की वैल्यू क्या है आपकी? नाइन्टी। हाँ यहाँ पे देखिए बी है ना, तो बी की वैल्यू क्या है आपकी? नाइन्टी। एज इंटेड। अब इसको डिनोमिनेटर वाला पार्ट भी लिखते हैं ना, क्या है? कॉट ए। हाँ ए की वैल्यू क्या है आपकी? ए की वैल्यू है मेरे भाई पैंतालीस, पैंतालीस प्लस प्लस कॉट। और आप जानते हैं पूरा डिग्री के फॉर्मेट में बात हो रही है तो बार बार डिग्री हम नहीं लगा रहे हैं, तो आप समझ लेना क्यों डिग्री की बात हो रही है। चलिए प्लस कॉट बी, बी आप बी की वैल्यू क्या है आपकी? 90 डिग्री। हाँ 90 degree plus cot C, angle C की वैल्यू क्या है आपकी? 45 डिग्री। हाँ 45 डिग्री। इतना सॉल्व हुआ, कहीं किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हाँ चलिए आगे बस आपको ही पता है, बस इन थीटा की वैल्यू की एंगल का मान रखना है। हाँ चलिए तो साइन, साइन देखो डायरेक्ट कर दें। चलिए साइन ये क्या हो जाएगा? साइन जीरो। हाँ पैंतालीस पैंतालीस क्या हो जाएगा आपका? कट जाएगा, जीरो हो जाएगा। साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है? हाँ साइन जीरो की वैल्यू भाई क्या होती है बताइए? साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है? जीरो। हाँ टेबल इसीलिए कह रहे हैं बार बार फिर से याद करना। चलिए एक बार फिर से दिखा देते हैं आपको। ये रही है भाई आपकी टेबल, एक बार फिर से आप इसमें देख लीजिए नज़र। हाँ इस सिनेरियो को फिर से देख लीजिए। इसके बाद बार बार कह रहे हैं भाई टेबल आपको याद रखनी ही रखनी है। हाँ ये आपकी टेबल है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप। चलिए साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है? जीरो है ना। तो चलते हैं वैल्यू को आप पुट कर देना सीख चुके हैं बहुत ही प्यारे तरीके से।
कहाँ गया अपना क्वेश्चन, ये है ना, साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी जीरो, प्लस ये क्या हो जाएगा आपका साइन नाइन्टी, और साइन नाइन्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी one, minus minus two, sine ninety की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी वन अपॉन कॉट पैंतालीस की वैल्यू क्या होती है वन, प्लस कॉट नाइन्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, हाँ कॉट नाइन्टी की वैल्यू क्या होगी, इनफाइनाइट या जीरो, क्या होगी बताइए। और कॉट पैंतालीस की वैल्यू देखो यहाँ पे तो हो जाएगी आपकी वन, तो बताइए भाई मेरे कॉट नाइन्टी की वैल्यू क्या होगी, टेन जीरो की वैल्यू बन जाती है कॉट नाइन्टी की वैल्यू। हाँ चलो एक बार और दिखा देते हैं भाई, इसी बहाने आपको याद हो जाए। क्या कॉट, कॉट अपना क्या है, कॉट जीरो की वैल्यू क्या होती है नॉट डिफाइंड, और कॉट नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है जीरो, कॉट नाइन्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो। समझ पा रहे हैं ना? चलिए इसलिए दिखाया कि आपको ये ना लगे कि हमने अपने मन से तो वैल्यू नहीं रख दी है कोई। हाँ चलिए, हाँ भाई मेरे कॉट, कॉट नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है जीरो, कॉट जी, कॉट नाइन्टी की वैल्यू जीरो होती है, कॉट जीरो की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, करेक्ट, ये वैल्यू हो जाएगी आपकी जीरो। चलो इसकी वैल्यू पुट कर दिए, आप करते हैं ना इसको फाइनली सोल्व, ये हो जाएगा आपका वन माइनस टू अपॉन नीचे क्या हो जाएगा आपका टू, तो is equal to minus one by two आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर। हाँ करेक्ट आंसर। तो वैल्यू याद करना भाई अपने आप में बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर माइनस का वन बाई आगे है ना सर, ये इसी में तो है, माइनस का one by two, option number B जो कि आपका करेक्ट है। समझ पाए ना? सबसे पहले समझना था ट्रायंगल आपका समकोण भी है और आइसोस्केलेस भी है, कंडीशन उसमें दी थी ना। चलिए तो यहाँ से इसको, इस कंडीशन को अगर आप सॉल्व कर लिए तो फिर आगे आपका इस फॉर्मेट में आंसर बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपका बिल्कुल करेक्ट निकल के आएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट आपका है सत्रह नंबर क्वेश्चन, और सत्रह नंबर क्वेश्चन आप बनाइए, कैसे बनाएंगे, ssc CGL का क्वेश्चन है। देखो इसको बनाने के लिए हम आपको बताएंगे दो मेथड, हाँ दो मेथड बताएंगे। तो पहले करते हैं इसको बेसिक से सॉल्व। यहाँ पे आपकी इक्वेशन बनेगी और इक्वेशन सॉल्व करना बहुत ही आसान वे में आपको बताएंगे ट्रिक के माध्यम से। कितनी भी आपकी लेंदी क्वेश्चन हो, इक्वेशन हो, आप केवल और केवल दो स्टेप में इसको सॉल्व कर सकते हैं, इसकी एक्स की वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं। देखो दिया क्या गया है, सत्तर नंबर क्वेश्चन आपको दिया गया है।
If tan square A minus six tan A plus nine is equal to zero, ये आपकी रेंज है। What is the value of six cot A plus eight root ten cos A? करते हैं इसको, पहले लिखिए इक्वेशन आपको क्या दी गई है। इक्वेशन भाई मेरे दी गई है आपको tan tan square A minus six tan A plus nine is equal to zero, ये आपको दी गई है क्या इक्वेशन। और बताइए बहुत ही अच्छे तरीके से ऐसी इक्वेशन को आप सॉल्व कर चुके हैं, कैसे कर सकते हैं? एक थोड़ा सा टाइम आपको दे रहे हैं, बताइए कैसे सॉल्व कर सकते हैं। हाँ चलो पहले करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बिल्कुल बेसिक से। चलिए तो आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है भाई मेरे, कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आप लेट करिए। हाँ लेट आपको क्या करना है, लेट करना है आपको tan A is equal to x. अब जब आप यहाँ से ये लेट करेंगे तो आपकी हो जाएगी यहाँ से मौज, और कॉस किस टाइप की मौज होगी, बहुत ही बेहतरीन तरीके से देखिए। तो टेन ए की जगह पे आपको क्या करना है, एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, हाँ x square minus six x minus six x plus nine. अब आपकी ये इक्वेशन फॉर्मेट में चेंज हो गई और आपको इक्वेशन सॉल्व करना बहुत ही अच्छे तरीके से आता होगा, पर आपको बेसिक मेथड आता होगा। पहले इसको बेसिक से बता दें, इसके बाद आपको कितनी भी बड़ी आपकी क्वेश्चन हो हम बताएंगे स्मार्ट अप्रोच से सॉल्व करना केवल दो ट्रिक में, हाँ दो लाइनों में। तो पहले तो इसको करते हैं सॉल्व करते हैं किससे, बेसिक से। तो देखिए ऐसी कोई नंबर दो चूज करो जिसको ऐड करने पे कितना है माइनस सिक्स आए, मल्टीप्लाई करने पे कितना है नाइन। तो वो कौन सी है, माइनस थ्री और माइनस थ्री, करेक्ट। तो क्या हो जाएगा आपका x square minus three x minus three x plus nine is equal to zero. मैंने क्या कहा, ऐसी कोई दो संख्या सोचिए आप कि प्लस करने पे माइनस सिक्स आए, इंटू करने पे आपका है क्या नाइन। अब इसको यहाँ से सॉल्व करिए, एक्स की वैल्यू निकालिए यहाँ से। तो देखो एक्स दोनों में से एक्स कॉमन है तो x minus three minus three x plus three, correct, is equal to zero, x minus three, क्योंकि दोनों ब्रैकेट में वैल्यू आपकी सेम होनी चाहिए। तो यहाँ से आपकी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स माइनस थ्री और x minus three is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू आपकी यहाँ से कितनी निकलेगी मेरे भाई, थ्री। इसके बाद आपने लेट किसको किया था, एक्स, तो आपने एक्स को लेट किया था टेन को, हाँ। तो टेन ए की वैल्यू आपकी यहाँ से कितनी आ चुकी है, तो टेन ए की वैल्यू आपकी आ चुकी है यहाँ से थ्री।
अब आप देखिए यहाँ पे लगाइए ट्रिपलेट, हाँ ट्रिपलेट। तो इसके नीचे अगर हम कर दे वन तो कोई दिक्कत है नहीं होनी चाहिए। तो टेन होता है कि आपका base upon base upon perpendicular या परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये रॉन्ग हो गया। ऊपर होता है परपेंडिकुलर, नीचे होता है बेस। समझ पाए, भूल तो नहीं रहे। क्या होता है अपना पंडित बद्री प्रसाद और हर हर बद्री। पी अपॉन बी ये होता है आपका ten, B upon P reverse हो जाएगा तो ये हो जाएगा आपका कॉट। समझ पाए ना, बहुत ही अच्छा। चलो तो यहाँ से देखिए आपके ट्रायंगल, और ट्रायंगल बनाते हैं ना, चलो यहाँ पे आप ट्रायंगल भी बना दो, है ना। चलो तो देखिए मेरे भाई, बे, बेस की वैल्यू आपकी कितनी आ गई वन, हाँ बेस की वैल्यू आपकी वन आ गई, परपेंडिकुलर की वैल्यू आ गई आपकी थ्री। तो हाइपो की वैल्यू आप कैसे फाइंड करेंगे यहाँ से, हाइपो की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, इन दोनों की वैल्यू को स्क्वायर करके जोड़ दो, तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा आपका नाइन, वन का स्क्वायर हो जाएगा आपका वन, तो अल्टीमेट वैल्यू कितनी आ जाएगी हाइपो की आपकी रूट टेन। हाँ तो हाइपो की वैल्यू आपकी आ गई यहाँ से root under root root ten. समझ पाए ना, बहुत ही बेहतरीन। फाइंड आपको क्या करना है, ये लिखा है ना भाई, इसी को करना है आपको फाइंड, तो करिए ना find. Six six cot, six cot A plus two, नहीं एट रूट टेन है, एट रूट टेन और cos A, cos A value रखिए, आंसर आ जाएगा आपका बहुत ही अच्छे तरीके से। देखिए तो सिक्स आपका एज इट इज, और टेन किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉट का, हाँ कॉट का। तो टेन की वैल्यू क्या निकली थी आपकी थ्री बाई वन, तो ये क्या हो जाएगा वन बाई थ्री, हाँ one by three plus eight आपका as it is, eight root ten आपका एज इट इज, इसके बाद इनटू कॉस ए, कॉस होता क्या है आपका, कॉस आपका होता है पी नहीं बी अपॉन एच, समझ पा रहे हैं ना, बी अपॉन एच। तो बी की वैल्यू क्या है आपकी वन और एच की वैल्यू क्या है आपकी रूट टेन। तो भाई देखिए यहाँ से रूट टेन से रूट टेन आपका कैंसिल, ये कितनी बार में जाएगा आपका टू बार में, तो यहाँ से आया क्या आपका two plus eight is equal to ten, जो कि आपका करेक्ट आंसर है। कितना आया आपका टेन, ऑप्शन नंबर सी मेरे भाई करेक्ट है। अभी इस इक्वेशन को किया किससे आपने, मेथड, वो भी कौन सा मेथड, बेसिक मेथड से। अब आपको हम सजेशन नहीं देंगे कि इस बेसिक मेथड से आप करिए, ऐसा नहीं बोलेंगे। अब आपको सिखाएंगे हम ट्रिक, तो वो ट्रिक क्या है, कैसे है, हाँ जस्ट अ वेट, आपको बताने ही जा रहे हैं मेरे भाई। चलो हाँ, आपने इतनी वैल्यू फाइंड की, इसके बाद अब इस इक्वेशन को बिल्कुल बताने जा रहे हैं मेथड नंबर टू से। चलो क्या है, कैसे है, मेथड नंबर टू, सत्रह नंबर को मेथड नंबर टू से बताने जा रहे हैं आपको। मेथड नंबर टू से इसी इक्वेशन को। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है इक्वेशन सॉल्व करने का, दो लाइनों में आंसर। चलिए, आपने क्या लेट किया, टेन ए को वैल्यू को लेट किया आपने एक्स, तो इतना तो आपको सेम करना पड़ेगा। यहाँ से हो जाएगा आपका x square minus six x plus nine is equal to zero. इसके बाद डायरेक्ट एक्स की वैल्यू पता है भाई मेरे कैसे निकलती है यहाँ से। आज हम आपको बहुत ही बेहतरीन कंसेप्ट बताने जा रहे हैं, डायरेक्ट एक्स की वैल्यू आप कैसे निकालेंगे। देखो तो एक्स कोई भी दो नंबर आपको ऐसे सोचना है मल्टीपल में कि प्लस करने पे आपका है माइनस सिक्स और इंटू करने पे आया आपका नाइन। तो ऐसे कौन से नंबर है आपके, तो ऐसे नंबर है आपके कौन कौन से, माइनस थ्री और माइनस थ्री। ये आपकी x की वैल्यू फाइंड होगी एक ही बार में, ठीक है। सबसे पहला मेथड क्या करना है, ऐसे दो नंबर देखिए जो कि ऐड करने पे माइनस सिक्स आए और इंटू करने पे नाइन आए। ऐड करेंगे तो माइनस सिक्स आएगा, इंटू करेंगे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा आपका नाइन, करेक्ट। चलिए सेकंड स्टेप आपको क्या करनी है, सेकंड स्टेप आपको ये करनी है कि इसके नीचे एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से डिवाइड करिए। हाँ, सेकंड स्टेप आपको करनी है ये कि अब आपने इतना तो लिख लिया, अब एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से इसको करना है डिवाइड। तो कुछ नहीं लिखा तो क्या होता है वहां पे वन, वन से करना है आपको इसको डिवाइड। थर्ड स्टेप है आपकी, थर्ड स्टेप है आपकी ये कि इनके जो निशान है चिन्ह, इनको करना है आपको पलट देना है, मतलब माइनस है तो प्लस कर देना, प्लस है तो माइनस कर देना। भाई एक ही बार में एक्स की वैल्यू कितनी निकाल आई आपकी, थ्री। इज़न्ट और कोई भी क्वेश्चन हो आपको एक से दो क्वेश्चन अभी आपको कराएंगे, हाँ प्रैक्टिस कराएंगे इस पे। तो यहाँ पे आपकी टेन एक्स की, हाँ जो कि आपने लेट किया था, तो यहाँ से टेन ए की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, थ्री अपॉन वन, करेक्ट। तो होता है क्या आपका पी अपॉन बी, और जानते ही जब आप इसकी वैल्यू आप सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका टेन, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर है। सॉल्व किया था ना, चलिए समझ पाए ना। अब आपको दो से तीन क्वेश्चन दे रहे हैं, आप बताइए एक बार में आप इसको कितनी जल्दी से सॉल्व कर पाएंगे। हाँ चलिए दो से तीन क्वेश्चन दे रहे हैं आपको, दे रहे हैं एक्स स्क्वायर, दो इक्वेशन देंगे, x square minus five x plus six is equal to zero, correct. देखिए X square minus five x is equal to five x plus six is equal to zero. Second equation दे रहे हैं आपको x square minus seven x plus twelve plus twelve is equal to zero. चलिए दो इक्वेशन दिए है और x की वैल्यू एक ही बार में कैसे फाइंड कीजिए, करेंगे। पहले तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं, तो x की वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो मेथड मैंने क्या बताया, सबसे पहले आपको दो नंबर ऐसे सोचने हैं कि ऐड करने पे माइनस फाइव आए और इंटू करने पे आपका सिक्स आए। तो हमने सोच लिया ऐसे कौन कौन से नंबर हैं, ऐसे कौन कौन से नंबर आपके हैं, थ्री और टू, करेक्ट, माइनस थ्री और माइनस टू। इसके बाद सेकंड स्टेप आपको क्या करनी है, सेकंड स्टेप आपको ये करनी है कि एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से इन दोनों में कराना है डिवाइड। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है आपका, हाँ वन, तो वन से कराना है आपको डिवाइड। थर्ड स्टेप आपको क्या बताई मैंने, थर्ड स्टेप मेरे भाई आपको ये बताई कि इनके जो निशान चिन्ह है इनको आप पलट दीजिए, प्लस है तो माइनस कर दिए, माइनस है तो प्लस। तो x की वैल्यू आपकी डायरेक्ट कितनी निकल आई, थ्री और टू। हैज इंटेड, देखिए कितनी एक ही बार में आपने निकाल ली। आज सिमिलरली आप ये भी सॉल्व कीजिए तो कैसे हो जाएगा, x की वैल्यू एक बार में कैसे निकाल पाएंगे, ऐसे कोई दो नंबर सोचिए जो कि ऐड करने पे कितना है माइनस सेवन और इंटू करने पे कितना है आपका ट्वेल्व, बारह। तो कौन कौन से नंबर है आपके हैं, थ्री और फोर, वो भी माइनस का थ्री और माइनस का फोर। ऐड करेंगे कितना आ जाएगा आपका माइनस का सेवन, इंटू करेंगे कितना आ जाएगा आपका ट्वेल्व। सेकेंड स्टेप मैंने क्या बताई, सेकेंड स्टेप भाई एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से, एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से आपको इसमें कराना है दोनों में डिवाइड। तो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट कितना है, कुछ नहीं तो भाई एक लिखा होता है। थर्ड स्टेप आपको क्या करनी है, इनके जो निशान है ना सिंबल, इसको आप इंटरचेंज कर दीजिए। तो x की वैल्यू आपको कितनी आ जाएगी, थ्री और फोर, जो कि आपका हंड्रेड परसेंट राइट है। देखिए कितनी इजीली आपने मेथड भी सॉल्व करना सीख लिया। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है आपका देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, हाँ चलिए दो गुणनखंड, अच्छा चलो इसके गुणनखंड करो तब तक मुझे आप बताइए। हाँ हम इसको सेट कर लें थोड़ा सा बैकग्राउंड। चलिए हो चुका है भाई। एंड काइंड योर इंफॉर्मेशन, ऐसे इक्वेशन सॉल्व करना आपको कितने इजीली बताया मैंने। हाँ दिया है आपको, गिवन है आपको थ्री थ्री Sec theta plus four cos theta, हाँ, minus four root three is equal to zero. Find करना है आपको थीटा की वैल्यू। तो चलिए सबसे पहले तो इसको या तो आप सेक के फॉर्मेट में लाइए या तो कॉस के फॉर्मेट में लाइए। तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करना भाई, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में क्या करना है, एक्स कॉस एक्स का डिवाइड करा देना है। क्या, कॉट कॉस एक्स का डिवाइड करा देना है। चलिए कराते हैं। या तो फिर देखो वो डिवाइड कराने का मतलब ये हुआ, ये आपका बन जाएगा थ्री, हाँ, और सेक क्या होता है, किसका रेसिप्रोकल होता है, sec is equal to cos theta का, तो थ्री कॉस थीटा प्लस ये आपका क्या हो जाएगा four cos square theta minus, हाँ, माइनस फोर रूट थ्री, हाँ, four root three is equal to zero, क्योंकि जो आपका कॉस होगा वो आपका चला जाएगा कहाँ पे, जीरो पे। समझ पाए ना क्यों किया ऐसे, क्योंकि आपको इक्वेशन को करना है इजीली सॉल्व। समझ पाए ना क्या, ये आप ऐसा समझ सकते हैं, बस कॉस एक्स से कॉमन ले लिया या फिर कॉस एक्स से इसमें का, क्या करा दिया आपका मल्टीप्लाई। समझ पाए ना। चलो तो मेरे भाई यहाँ से आपको आप तो सॉल्व कर पाएंगे ना, हाँ अब तो सॉल्व हो जाना चाहिए आपका। तो कैसे सॉल्व करेंगे, जो हमने इक्वेशन लिखी है सही है गलत बताइए। ये हमने थोड़ा सा, अच्छा एक आपकी ये क्वेश्चन बन रही है जो कि आपकी रॉन्ग है क्वेश्चन, ठीक है, तो सही क्या बनेगी बताइए। सही मेरे भाई ये बनेगी, देखो ये आपकी क्वेश्चन है। चलिए अब इसको क्या करते हैं, कॉस के फॉर्मेट में चेंज करते हैं, तो ये आपका हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा आपका one upon one upon cos theta, basic से बता देते हैं, प्लस ये हो जाएगा आपका cos theta minus four root three is equal to zero. अब क्या कराया मेरे भाई, कुछ नहीं, यहाँ पे दोनों साइड में क्या करा दिया, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में क्या करा दिया गया आपका कॉस एक्स से आ मल्टीप्लाई। आप तो समझ पा रहे हैं ना। चलिए वहां पे आपका लिखना भी रॉन्ग हो रहा था, समझ पे, तो कॉस एक्स से मल्टीप्लाई कराएंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा थ्री, हाँ ऊपर कॉस नीचे कॉस, कॉस से कॉस आपका खत्म हो गया, बचा क्या आपका केवल और केवल थ्री। यहाँ पे आपका फोर और कॉस इंटू कॉस हो जाएगा cos square theta minus minus four root three cos theta is equal to zero, क्योंकि जीरो में आप कॉस थीटा का मल्टीप्लाई करा रहे हैं तो वैल्यू आपकी जीरो ही रहने वाली भाई, समझ पाए ना। चलिए अब आप यहाँ से, अब आप यहाँ से क्या इसको अरेंज करके लिख लीजिए, तो आपका हो जाएगा फोर cos square theta, four cos square theta arrange कर रहे हैं भाई बस, minus four root three cos theta, इसके बाद आपका ये three is equal to zero. अब आप यहाँ से लेट कीजिए क्या, लेट कीजिए आप क्या कि कॉस एक्स को, हाँ लेट करेंगे आप यहाँ से कॉस एक्स, कॉस थीटा है, cos theta is equal to x, आपने ये लेट कर दिया। तो जहाँ कहीं भी आपका कॉस है वहाँ पे क्या रखेंगे आप, एक्स, तो ये हो जाएगा आपका four x square minus four root three x plus plus three is equal to zero. समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। चलिए अब आपको क्या करना है, फैक्टराइजेशन करना है। ऐसे कोई दो नंबर देखिए जो कि मल्टीप्लाई कराने पे आपका ये बने और सॉरी ऐड करने पे आपका माइनस फोर रूट थ्री बने और मल्टीप्लाई कराने पे आपका कितना बने, ट्वेल्व, हाँ बारह। तो ऐसे कौन से नंबर है, मैंने भाई पहले से सोच लिए, वो है आपके माइनस का टू रूट थ्री, हाँ माइनस का टू रूट थ्री और माइनस का टू रूट थ्री, दो नंबर हैं, आप देख लेना वही निकलेंगे। तो x की वैल्यू डायरेक्ट यहाँ से कित-, कैसे फाइंड करेंगे, तो x की वैल्यू को फाइंड करने के लिए ऐसे दो नंबर आपको सोचने हैं और वो दो नंबर मेरे भाई कौन से हैं आपके, हाँ तो वो आपके दो नंबर हैं माइनस टू रूट थ्री और माइनस टू रूट थ्री, ये आपके दो नंबर हैं। तो चलिए उससे करते हैं ना सॉल्व, और आता है अपना बहुत ही बेहतरीन तरीके से आंसर, है ना। चलो करते हैं अब इसको सॉल्व, हो जाना चाहिए या करा दें, करा देते हैं। चलो तो कौन कौन से नंबर, माइनस का टू रूट थ्री, हाँ और माइनस का टू रूट थ्री, ये दो नंबर ऐसे हैं जो कि जब आप इसको ऐड करेंगे कितना हो जाएगा फोर रूट थ्री, और जब मल्टीप्लाई कराएँगे तब आप कोएफिशिएंट्स तो आप जानते हैं इसको, इसको मल्टीप्लाई ट्वेल्व आएगा। अब इस इक्वेशन को क्या, दो, मैंने दो नंबर सोच लिए, उसके बाद सेकंड मेथड आपको क्या बताया, एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट से इसमें दोनों में कराना है क्या डिवाइड, तो वो कितना है फोर, तो ये आपका कितना हो जाएगा टू, वन बाई टू, ये हो जाएगा वन बाई टू। थर्ड क्या मैंने बताया, थर्ड आपको ये बताया था इनके सैम्बल को कर देना आपको चेंज, इनके सैम्बल को करना है आपको चेंज। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, तो x की वैल्यू आ गई आपकी root three by two, x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी root three by two, correct. और आपने लेट क्या किया था कॉस एक्स, कॉस थीटा, हाँ cos theta is equal to कितना लेट किया था आपने एक्स, तो एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, थीटा की वैल्यू या एक्स की वैल्यू, थीटा की वैल्यू आपकी आ गई root three by two, correct, समझ पा रहे हैं ना, बहुत ही बेहतरीन। तो देखिए यहाँ पे cos, cos theta is equal to x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी रूट थ्री बाई टू। और कॉस होता क्या है आपका? तो कॉस आपका होता है base upon base upon hypo. तो यहाँ से परपेंडिकुलर की वैल्यू कैसे निकलेगी? हालाँकि कुछ नहीं, आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं, क्योंकि भाई आपको बोला गया केवल और केवल थीटा की वैल्यू निकालनी है, रेशियो नहीं दिया गया आपका, बहुत ईजी हो गया। तो देखिए कॉस थीटा के किस एंगल पे root three by two value होती है? कॉस थीटा के किस एंगल पे root three by two value होती है? तो होती है ना कॉस थीटा के किसकी एंगल पे होती है? थर्टी डिग्री पे। हाँ, कॉस के थर्टी डिग्री पे इसकी एंगल की वैल्यू क्या हो जाती है? रूट थ्री बाई टू। तो कितना आंसर आ जाएगा आपका? थर्टी। ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका करेक्ट। समझ पाए ना? तो इस बेस में आपको करना है इस आंसर को, इस क्वेश्चन को सॉल्व, और बहुत ही इजीली आपका आसान वे में आंसर आ जाएगा। कुछ था नहीं क्वेश्चन में। बाकी अठारह नंबर नेक्स्ट आपका कॉन्सेप्ट शुरू हो जाता है क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट कॉन्सेप्ट, चतुर्थांश, जो कि आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेगा। बाकी आपको ये वाला क्वेश्चन ना फिर से एक बार रिवाइज कर लेना, बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। SSC CGL में पूछा गया क्वेश्चन था। आपको कुछ नहीं, या तो आप जाइए बिल्कुल बेसिक से, बेसिक सॉल्व करिए, या तो मैंने जो मेथड बताया क्या एक्स की वैल्यू डायरेक्ट निकालने के लिए कुछ नहीं करना है। सबसे पहले दो नंबर आप ऐसे ढूंढिए कि प्लस करने पे आपके माइनस फोर रूट थ्री आए। तो हमने सोच लिया पहले से ही क्या है आपके माइनस का टू रूट थ्री माइनस का टू रूट थ्री। इसके बाद सेकंड आपको क्या है एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट से भाई इसमें कराना है डिवाइड। तो अल्टीमेट एक्स की वैल्यू एक बार में कितनी आ गई, और थर्ड स्टेप क्या थी, इनके सैम्बल को बस भाई चेंज कर दो, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस। एक्स की वैल्यू एक बार में कितनी आ गई रूट थ्री बाई टू। इसके बाद आपको रेशियो की वैल्यू नहीं पूछी गई थी, डायरेक्ट आपको थीटा की वैल्यू पूछी गई थी। कॉस थीटा के किस एंगल पे रूट थ्री बाई टू होता है, तो होता है भाई किसके थर्टी डिग्री पे, कॉस थीटा के थर्टी डिग्री पे एंगल की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जो कि आपका करेक्ट है। बात समझ में आए, बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब। बाकी नेक्स्ट कंसेप्ट आपका शुरू होगा नेक्स्ट क्लास में क्वाड्रेंट चतुर्थांश, और इसमें भी आपके बहुत ही प्यारे प्यारे कंसेप्ट बताएँगे आपको। सबसे पहले तो एक क्लास लग जाएगी इसके बेसिक बताने में। वो बेसिक क्या है, वो जब आपकी क्लास होगी उस तब आपको वो जिक्र किया जाएगा। बाकी जितनी भी प्रीवियस ईयर क्लास है आपको अपने इस चैनल पे रिकॉर्डेड फॉर्म में प्रोवाइड करा दी गई हैं, जो कि आपको एक एक करके सभी क्लासेस देखनी है। अगर आपने शुरू से आप मेरे साथ जुड़े हैं तो किसी भी कंसेप्ट पे आपको दिक्कत नहीं होगी, ना ही होनी चाहिए। फिर भी कोई दिक्कत हो रही है तो कमेंट बॉक्स है ना, वहाँ पे आप अपना रीज़न लिखिए, सॉल्यूशन आपको ऑन द स्पॉट बहुत जल्द मिलेगा। बाकी इसी रफ्तार से अपना चलता रहेगा, करेक्ट। और ये बहुत कुछ करना है तो बस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को ऐड करिए, ठीक है ना भाई। और टेलीग्राम को ज़रूर ऐड कर लेना अपने हाँ, फ़ोन के लिस्ट में, छोटे से लिस्ट में आप टेलीग्राम को ऐड कर लेना अपने इस चैनल का, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में जाएंगे यूट्यूब के, तो वहाँ पे आपको टेलीग्राम का मिल जाएगा लिंक। बहुत ही महत्वपूर्ण इसलिए बोल रहा हूँ आपको ज्वाइन करना है क्योंकि वहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको फ्री में प्रोवाइड कराई जाती हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गए, हाँ, और भी नई जो कि आपकी जॉब वगैरह आती है, इनसे रिलेटेड आपके ऑथेंटिक वे में आपका वो हो जाता है, थोड़ा सा अच्छे अच्छे तरीके से आपको गाइडलाइन मिल जाएंगी और आपके इतने अच्छे लेवल के क्वेश्चन उसमें मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री पीडीएफ के फॉर्म में। बाकी जो आपकी क्लास नोट पीएनजी फॉर्म में है ये भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वो भी फ्री में। और और भी कई चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, हाँ, निःशुल्क बिल्कुल दिया जाएगा। तो क्या करना है, उसको ऐड करना अपने फ़ोन के छोटे से कोने में आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। हाँ, फ्री में चीज़ें हैं तो लाभ उठाइए ना, और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Love you all, take care, till then bye bye, जय हिंद।